तो हलो दोस्तों बेलकेम बैक टू माई यूटूब चैनल ब्लोग मैं आपको स्वागत है तो आज फिर से हम एक नई वीडियो लेकर आए हैं यह इधर दिखाई दे रहा होगा यह सुभास पार्क है तो हम चलते हैं वहां का सीन दिखाते हैं वहां जो भी है तो वीडियो में बिहार सरिफ में हैं दिखाई दरावा इसके जेस्ट अपोजिश साइड में इधर सुभास पार्क है तो चलते हैं हम टीकट लेते हैं और टीकट लेके अंदर होते हैं उसके बाद इंग्वाई करते हैं यह देखते हैं हम टीकट लेते हैं कितना टीकट का प्राइज है एक एक दे दीजे तो दोस्तों अब हम टिकट ले लिये हैं यह देख सकते हैं और चलते हैं अब अंदर की ओर यह है तो हम अंदर की ओर जा रहे हैं जैसे ही अंदर आएंगे गेट से जैसे अंदर आएंगे तो ऐसे ही एक यहां पर आनन्द जूला है देख सकते हैं इसका अलग टिकट है प्रती बच्च्छा देख सकते हैं बीच उरूप्या है बुध अच्छा सीन है nthme अ भी खेंपइबनत और में चलते हैं कि लिकाते हैं कर सकते हैं इस तरह से हैं यहां पर चैसे-ंदर नेखिंग में शूंद सकते हैं यहां पर पता है किन पना क्थाओं क्या हुआ इसमें इन्फरमेशन है ऐसा है वीडियो में बने रहे है और हम आते हैं आध संडे है तो आध बहुत सारा भीड है सब फैमली लोग भी आये हुए हैं घूने के लिए जूला सेक्षन है यह देखें यह सब देख सकते हैं जूला जूल रहे हैं करका आये हैं यहां फोटो शूट करने के लिए भी कुछ-कुछ लोग आये हुए हैं केमरा लेकर तो दोस्तों अब हम चलते हैं लेकर चलते हैं और वहां क्या-क्या है दिखाते हैं चलते हैं दोस्तों देख सकते हैं को यहां लाइटिण के रहा है लेकिन अभी रात के समझ Dalby सब्सक्राइब अधिस्याइब देख सकते हैं और हम चलते हैं आगे की ओर और देखते हैं यहां क्या है और यहां जगा जगा पर बैठने के लिए यह बना हुआ है सब देखें यहां पर बैठे हुआ है सब लोग देख सकते हैं और देखें यहां पर एक नौका परिचालन भी था लेकिन अभी साइट यह बन रहा है अभी तो बंद है लेकिन हम बहुत पहले आये थे तो यहां पर बोटिंग ही होता था एकिन अभी इसका काम चल रहा जिका रहा बंद है यह दिख सकते हैं मिका ना पर भड़ा था यह देख सकते है और धर दिखाई दे रहा होगा वहाँ पे नौका भी रखा हुआ है अभी बंद है क्योंकि उसका काम चल रहा है तो यह देखिए यह देखिए साइड में रखा हुआ तो चलिए और हम जदी आप आते हैं संडे को आईए अब जदी यहाँ पे बिहार सरीप में लोकल रहते हैं तो अच्छा है अब यहाँ पे अराम से घूम सकते हैं बच्चों के साथ अच्छा लगेगा यहाँ देख सकते हैं आप फोटो हम खिचाने के लिए ने देखिंग SHKतना अच्छा बना हुआ है फोटो किचाने के लिए इस फोटो को आफ आराम से कि देखें यहां से कैसा सीन दिखिरा यह देख सकें इतना मस्त सीन है यह जब बन के तियार होगा न तो आप लोग जरूर आएगा यहां देखने के लिए और बोटिंग करने के लिए बहुत मज़ा आएगा कुछ दिन पहले हम एक बार और आये थे तो यह उस समय तलाब में पानी था तो समय बोटिंग भी होता था लेकिन अभी तो इसका काम चालू है वोटिंग का तो कोई सीन नहीं है जख सकते हैं वह आपे बोट रखा हुआ चाहिए तो जो भी है और वीडियो मने रहे है अ अदो झोला का भी नजवाय करेंगे जोला झूले हो और जो भी है ए पास करने के लिए अच्छा है मतलब ज्यादा मतलब टीकट का प्राइज भी नहीं है अराम से दस रुपर टीकट का प्राइज है यदि आप फिरी हैं बहुर महसुस कर रहे हैं घर पे तो आराम से बच्छों के साथ यहां पर आईए घूमिए और मजा कर जे आओ दखें दिखाई दे रहा है वहां पर गल्फ्रेंड के साथ आया है फिर उधर भी दिखाई दे रहा हुआ है गल वन्रेंड के साथ आया है जो महन इन्य लिए यह देखें यहाँ पर इसे पथल सभ लगाया जा रहा है चारो तरफ यह देख सकते हैं किसी लगा तो चलते हैं तो बारिस में मजा भी आ रहा है लेकिन थोड़ा सा धींग भी गये हैं तो चलिए और जूला का अनंद लेते हैं अध्या यहां पर बच्चा लोग खेल रहा है देखिए दिखाई दे रहा होगा सब खेला अब फेमली लोग भी यहां पर आये हुए है देखिए बैटने का भी जगा जगा पर अधर जो आगे दिखाई दे रहा होगा वो केंटिंग है लेकिन अभी बंद है इस देखिए बच्चो का है इस जूला कितना मस्त है भी तो बंद है हघस किपशए बंद कंड देखिएaden कंड का वी जगा कirk आप है झाल था कितना मस्त देखिएएएएएएएभ गो टे लो काई देखिएएएएएएएए ने टै Worksä सब्सक्वेश्य मुद्रीय ऐले हैं आ झारst दॉझ सब्सक्राइब देख सकते हैं रात में फुहारा के साथ लाइटिंग बहुत खुबसूरत दिखाई देता है और देखिए इस तरह से पेर का कितना खुबसूरत डिजाइन है यह देखिए देख सकते हैं देखिए अज़ संडे है ना तो थोड़ा सा भीड़ है और बारिस नहीं राता ने तो और ज्यादा भीड़ रहता है तो बारिस के खारन थोड़ा सा कम भीड़ हो गया तो आधिए कितना अच्छा खुबसूरत फूल है तो देख सकते हैं तो दोस्तों अब हम जा रहे हैं तो आई होप की वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों अब हम चलते हैं